18 प्लस को तो किसी न किसी तरह अगले कुछ महिनों में वैक्सिन लग जाएगी लेकिन नएने वेरियंट्स और बच्चों भी बढ़ते संक्रमण को लेकर आप पेरियंट्स में अपने बच्चों की चिंता सताने लगी है फाइजर की वैक्सिन बच्चों के लिए अप्रूवल पाने वाली दुनिया की पहली कोरोणा वैक्सिन हो गई है क्यानिडा की ड्रग रेगुलेटर हेल्थ कैनिडा ने 12-15 साल तक के बच्चों को ये वैक्सिन लगाने की इजाज़त दे दी है इससे पहले ये वैक्सीन 16 साल से ज्यादा उम्रवालों को लगाई जा रही थी फाइजर बायो एंटेप की कोरोना वैक्सीन को 12 से 16 वर्ष तक के बच्चों को लगाने की इजाज़त मिलने की उम्मीद है फाइजर की वैक्सीन के ट्राइल्स जनवरी से मार्च तक हुए हैं इसकी एफेक्टिवनेस 100% साबित हुई है अमेरिका में ही फाइजर के अलावा मॉडर्ना और जॉनसन और जॉनसन की वैक्सीन के भी बच्चों में ट्राइल्स किये जा रहे हैं अमेरिकी कंपनी नोवावैक्स ने भी 12 से 17 साल के आयूवर के 3000 किशोरों पर अपनी वैक्सीन के ट्रायल शुरू कर दिये हैं नोवावैक्स की वैक्सीन को अब तक किसी भी देश में मंजूरी नहीं मिली है इसमें शामिल हो रहे बच्चों की दो साल तक निगरानी की जाएगी अमेरिका के साथ साथ यूरूपिय संग के 27 सदस्य देशों ने फिलहाल 16 साल से ज्यादा उमरवालों के लिए फाइजर की वैक्सीन को इमर्जेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया है पुरी दुनिया कोरोना वाइरस को रोकने के लिए वैक्सीन परने भर है बच्चों को लेकर अब चिंता बढ़ रही है ऐसे में फाइजर की वैक्सीन को कब तक इजाज़त मिलेगी फाइजर ने 13 अपरेल को अमेरिकी ड्रग रेगुलेटर यूज एफडिये से वैक्सीन का इस्तिमाल करने की इजाज़त मागी थी वैक्सीन को बच्चों को कैसे और कब लगाया जाए US FDA की एक प्रवक्ता ने Washington Post से कहा है कि हम जल्द से जल्द और पूरी पार दर्शिता के साथ फाइजर के अनुरोध की समिक्षा करेंगे फिलहाल फाइजर की वैक्सीन 16 साल से ज्यादा आयू समोह वालों को ही लग रही है अब जानिए कि बच्चों पर कितनी इफेक्टिव है फाइजर की ये वैक्सीन 12 से 15 साल के बच्चों के लिए वैक्सीन को मनजूरी मिलने से ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सिनेट कर कोरोना वाइरस को रोकने में जो प्रयास किये जा रहे हैं उसको और भी मजबूती मिलेगी पाइजर का दावा है कि उसने 12 से 15 साल के उम्र के 2260 बच्चों पर इस वैक्सिन का ट्राइल किया है 31 मार्च 2021 को घोशित नतीजों के मताबे कि ये वैक्सिन इस आयू समूह पर 100% एफेक्टिव सावित हुई है अब है कि जिन्हें ये वैक्सिन लगी उनमें से कोई भी वाइरस से इंफेक्टेड नहीं हुआ ट्राइल्स में 18 बच्ची कोरोना से इंफेक्ट हुए थे पर वो सभी प्लैसिबो ग्रुप के थे वैक्सिन ग्रुप का उसमें एक भी बच्चा नहीं था इसके बाद भी ट्राइल्स में शामिल बच्चों की 2 साल तक निगरानी की जाएगी ताकि उनके शरीर पर वैक्सिन के दूरगामी असर को भी समझा जा सके कमपनी का कहना है कि बच्चों को जल्द से जल्द फिर से स्कूल भीजना जरूरी है ताकि वो अपने दोस्तों से मिल सके दोस्तों और परिवारों के साथ खेल सके इसी के साथ साथ फाइजर ने मार्च में 6 महीने से 11 साल तक के छोटे बज्चों पर clinical trials भी शुरू किये हैं उमीद की जा रही है कि इन trials के शुरुवाती नतीजे गर्मियों के अंच तक मिल जाएंगे अब सवाल ये है कि भारत में बच्चों की वैक्सीन कब तक उपलब्ध होगी इस बारे में फिरहाल कुछ भी कहना मुश्किल है भारत बायोटेक ने फरवरी में बच्चों को को वैक्सीन ट्रायल में शामिल करने का आविदन दिया था पर ड्रग रेगुलेटर ने ये कहकर आविदन खारीज कर दिया था कि पहले बैसको पर वैक्सीन की एफेक्टिवनेस साबित करो इसके बाद मार्च में कहा गया कि भारत बायोटेक जल्द ही बच्चों पर अपनी वैक्सीन के ट्रायल शुरू कर सकता है अलाके पिछले महीने ही भारत बायोटेक ने फेस्ट्री ट्रायल के दूसरे अंतरिम नतीजे जारी किये और कहा कि उसकी वैक्सीन 78% तक एफेक्टिव है इन नतीजों के आधार पर उम्मीद की जा सकती है कि को वैक्सीन को बच्चों पर ट्रायल करने की अनुमति जल्द मिल जाएगी इसके बाद ही भारत में बच्चों के बीच इस वैक्सीन का ट्रायल हो सकेगा पिशले महीने भारत सरकार ने विदेशी वैक्सीन को मंजूरी देने का फैसला किया है इसके तहर फाइजर, ओटरना के साथ साथ जॉंसन एन जॉंसन की वैक्सीन भी भारत में उपलब्ध होने के आसार है अगर अमेरिका और यूरोपीय यूनियन ने बच्चों के लिए वैक्सीन को मंजूरी दे दी तो प्राइवेट मार्केट में आने वाले विदेशी वैक्सीन को देश में बच्चों को लगाने की इजाज़ा दी जाती है या नहीं ये भी देखना होगा ऐसे ही और भी नॉलिज बढ़ाने वाले वीडियो देखने के लिए जुड़े